नमस्कार, इस कथा चैनल पर आप सभी का हारदे स्वागत है। दोस्तो, सन पचास और सन साथ के दशक से ही कहानी विधा में सक्रिय, प्रमुख लेखिका, कृष्णा सोब्ती और उशा प्रिवंदा के साथ-साथ मनुभंडारी जी का नाम बहुत आदर के साथ लिया जाता है। इन तीनों लेखिकाओं ने हिंदी कहानी विधा में इस्तरी संसार के विविध रूप प्रतक्ष किये और अपनी एक विशिष्ट पहचान बनाई। मैं हार गई मनुभंडारी जी का प्रथम कहानी संग्रह है जो सन 1957 में प्रकाशित हुआ। यह कहानी आजादी के बाद के भारती राजनेतिक परिद्रश को नेताओं के चरित्र को इसपष्ट करने वाली एक सशक्त कहानी है। इसमें नेताओं के असल चरित्र से और राजनीती के दलदल से पाठक रुबरु होते हैं। इस कहानी के भीतर एक कहानी लिखी जा रही है बहुत प्रत्न करने पर भी एक आदर्श नेता के चरित्र को गढ़ पाने में लेखिका असफल हो जाती है लेखिका का असफल हो जाना, उसका हार जाना, जनता का हार जाना है कहानी का अंत एक साथ कई प्रश्णों को जन्म देता है क्या वास्तव में वर्तमान समाज में एक सच्चा जन्म प्रतिनिधी जन्ता को मिल सकता है आईए सुने मनु भंडारी जी की प्रसिद्ध कहानी मैं हार गई जब कवी सम्मेलन समाप्त हुआ तो सारा हौल हसी कह कहो और तालियों की गड़ गड़ाहट से गूझ रहा था शायद मैं ही एक ऐसी थी जिसका रोम रोम क्रोध से जल रहा था उस सम्मेलन की अंतिम कविता थी बेटे का भविश्य उसका सारांश कुछ इस प्रकार था एक पिता अपने बेटे के भविश्य का अनुमान लगाने के लिए उसके कमरे में एक अभिनित्री की तस्वीर एक शराब की वोतल और एक प्रती गीता की रख देता है और स्वेंग छिप कर खड़ा हो जाता है बेटा आता है और सबसे पहले अभिनित्री की तस्वीर को उठाता है उसकी बांचे खिल जाती है बड़ी हसरत से उसे वह सीने से लगाता है चूमता है और रख देता है उसके बाद शराब की बोतल से दो चार घूंट पीता है थोड़ी देर बाद मुह पर अतियंत गंभीरता के भाव लाकर बगल में गीता दबाए बह बाहर निकलता है बाप बेटे की यह कर्तूत देखकर उसके भविश्य की घोश्रा करता है यह साला तो आज कल का नेता बनेगा कवी महोदे ने यह पंक्ति पढ़ी ही थी कि हाल के एक कोने से दूसरे कोने तक हसी की लहर दोड़ गई पर नेता की ऐसी फजियत देखकर मेरे तुत्तन बदन में आग लग गई साथ आए मित्र ने वेंग करते हुए कहा क्यों तुम्हें तो वह कविता बिलकुल पसंद नहीं आई होगी तुम्हारे पापा भी तो एक नेता है ना मैंने गुस्से में जबाब दिया पसंद मैंने आज तक इससे भद्दी और भोंडी कविता नहीं सुनी अपने मित्र की वेंग की तिक्तता को मैं खूब अच्छी तरह पहचानती थी उनका क्रोध बहुत कुछ चिलम नव मिलने वालों के आक्रोश के समान ही था उनके पिता चुनाव में मेरे पिता जी के प्रतिद्वंदी के रूप में खड़े हुए थे और हार गय थे उस तमाचे को वह अभी तक नहीं भूले थे और आज यह कविता सुन कर उन्हें दिल की जलन निकालने का अवसर मिला उन्हें लग रहा था मानो उनके पिता का हारना भी आज सार्थक हो गया पर मेरे मन में उस समय कुछ और चक्कर चल रहा था मैं जली भुनी जो गाड़ी में बैठी तो सच मानिये सारे रास्ते यही सोचती रही कि किस प्रकार इन कवी महाशे को करारा साथ जबाब दूँ मेरे पापा जी के राज में ही नेता की ऐसी चीछा लेदर कोई चुपचाप सहलेने की बाद थी भला चाहती तो यही थी कि कवीता में ही उनको जबाब दूँ पर इस ओर अभी कदम नहीं उठाया था सो निश्चे किया कि कवीता नहीं तो कहानी ही सही अपनी कहानी में एक ऐसे सर्व गुड संपन्य नेता के निर्माड करने की मैंने योजना बनाई जिसे पढ़कर कवी महाशा को अपनी हार माननी पड़े भरी सभा में वह जो नहला मार गए थे उस पर मैं दहला नहीं सीधे एकका ही फटकार ना चाहती थी जिससे बाजी हर हालत में मेरी ही रहे यही सब सोचते सोचते मैं कमरे में घुसी तो दिवार पर लगी बड़े बड़े नेताओं की तस्वीरों पर नजर गई सब के प्रतिभाशाली चेहरे मुझे प्रतसाहन देने लगे सब नेताओं के व्यक्तिगत गुड़ों को एक साथ ही मैं अपने नेता में डाल देना चाहती थी जिससे वह किसी भी गुड़ में कम न रहने पाए पूरे सबताह तक मैं बड़े बड़े नेताओं की जीवनिया पढ़ती रही और अपने नेता का धाचा बनाती रही सुना था और पढ़कर भी महसूस किया कि जैसे कमल कीचड में उत्पन्न होता है वैसे ही महान आत्माएं गरीबों के घर पर उत्पन्न होती है सोच विचार कर एक शुब महुर्त देखकर मैंने सब गुड़ों से लैस करके अपने नेता का जन्म गाउं के एक गरीब किसान की जोपड़ी में करा दिया मन की आशाएं और उमंगे जैसे बढ़ती है वैसे ही मेरा नेता भी बढ़ने लगा थोड़ा बढ़ा हुआ तो गाउं के स्कूल में ही उसकी सिक्षा प्रारंभ हुई यद्दपी मैं इस प्रबंध से विशेस संतुष्ट नहीं थी पर स्वेंग ही मैंने परिस्थिती बना डाली थी कि इसके सिवाए कोई चारा नहीं था धीरे धीरे उसने मिडल पास किया यहां तक आते आते उसने संसार के सभी महान व्यक्तियों की जीवनिया और क्रांतियों के इतिहास पढ़ डाले देखिए आप बीच में ही ये मत पूछ बैठिये कि आठवी का बच्चा इन सब को कैसे समझ सकता है यह तो एकदम और स्वाभाविक बात है इस समय मैं आपके किसी भी प्रशन का जबाब देने की मन इस्तिती में नहीं हूँ आप यह न भूलें कि यह बालक एक महान भावी नेता है हाँ तो यह सब पढ़कर उसके सीने में बड़े बड़े अर्मान मचलने लगे बड़े बड़े सपने साकार होने लगे बड़ी बड़ी उमंगे करवटे लेने लगी वह जहां कहीं भी अत्यचार देखता मुठियां भीच भीच कर संकल्प करता उसको दूर करने की बड़ी बड़ी योजनाई बनाता और मुझे उसकी योजना में उसके संकल्पों में अपनी सफलता हस्ती खेलती नजर आती एक बार जान का खत्रा मोल लेकर मैंने जमिदार के कारिंदों से भी उसकी मुटभेड करा दी और उसकी विजय पर उससे अधिक हर्ष मुझे हुआ तभी अचानक एक घटना घट गई उसके पिता की अचानक मृत्य हो गई दवा इलाज के लिए घर में पैसा नहीं था सो उसके पिता ने तड़प तड़प कर जान दे दी और वह वह बेचारा कुछ भी न कर सका पिता की इस बेबसी की मृत्यू का भारी सद्मा उसको लगा उसकी बूढी माने रोते रोते प्राड तो नहीं पर आखों की रोश्नी गमा दी घर में उसकी एक बूढ और एक छोटी छैगरश्ट बहन और थी सबके भरर पोशड का भार उसी पर आपड़ा आय का कोई साधन था नहीं थोड़ी बहुत जमीन जो थी उसे जमिदार ने लगान बकाया दिखा कर हथिया लिया उसके पिता की विनम्रता का लिहाज करके अभी तक वह चुप बैठा था अब क्यों मानता उसके क्रांतिकारी बेटे से तो वह परचित था सो अवसर मिलते ही बदला ले लिया अब मेरे भावी नेता के सामने भारी समस्या थी वह सलाह लेने मेरे पास आया मैंने कहा अब समय आ गया है तुम घर बार और रोटी की चिंता छोड़ कर देश सेवा के कारे में लग जाओ तुम्हें देश का नव निर्माड करना है शोशितों की आवाज को बुलंद करके देश में वरगहीन समाज की स्थापना करनी है तुम सब कुछ बड़ी सफलता पुरवक कर सकोगे क्योंकि मैंने तुम में सब आवश्यक गुर भर दिये है उसने बहुत ही बुजवे स्वर में कहा यह सब तो ठीक है पर मेरी अंधी माँ और बिमार बहन का क्या होगा मुझे देश प्यारा है पर यह लोग भी कम प्यारे नहीं मैं जल्ला उठी तुम नेता होने जा रहे हो या कोई मजाक है जानते नहीं नेता लोग कभी अपने परिवार के बारे में नहीं सोचते वे देश के संपूर रास्ट के बारे में सोचते हैं तुम्हें मेरे आदेश के अनुसार चलना होगा, जानते हो ना, मैं तुम्हारी स्रिष्टा हूँ, तुम्हारी विधाता हूँ, उसने सब कुछ अनसुना करके कहा, यह सब तो ठीक है, पर मैं अपनी अंधी बुढ़ी मा की दर्द भरी आहो की उपेक्षा किसी भी मुल्ले पर नहीं कर सकता, तुम मुझे कहीं नौकरी क्यों नहीं दिला देती, गुजारे का साधन हो जाने से, मैं बाकी सारा समय सहर्ष, देश सेवा में लगा दूँगा, तुम्हारे सपने सच्चे कर दूँगा, पर पहले, पहले मेरे पेट का कुछ प्रबंध तो करो, मैंने सोचा, क्यों न अपने पिताजी के विभाग में इसे कहीं कोई नौकरी दिलवा दूँग, पर पिताजी की उदार नीती के कारड कोई जगा खाली भी तो रहने पाए, देखा, तो सब जगा भरी हुई थी, कहीं मेरे चचेरे भाई विराजमान थे, तो कहीं फुफे कर दिया, जमिदार की नई हवेली थी, उसी में इंट ढोने का काम करने लगा, जैसे जैसे वह सिर पर इंटे उठाता, उसके अर्मान नीचे की ओर धसकते जाते, मैंने लाक उसे यह काम नहीं करने के लिए कहा, पर वह अपनी मा बहन की आड लेकर मुझे निरुत्तर कर दे करता, मुझे उस पर कम क्रोध नहीं था, फिर भी, फिर भी मुझे भरोसा था, क्योंकि बड़ी-बड़ी प्रतिभाओं और गुडों को मैंने उसकी घुट्टी में पिला दिया था, हर परिस्थिती में वे अपना रंग दिखलाएंगे, यह सोच कर मैंने उसे उसके भाग पर छोड़ दिया, और तठस्त दर्शक की भाती उसकी प्रतेक गतिविधी का निरिक्षण करने लगी, उसकी बीमार बहन की हालत बेहत खराब हो गई, वह उसे बहुत प्यार करता था, उसने एक दिन काम से छुट्टी ले और शहर गया, उसके इलाज के प्रबंद की तला बहन के करुड चितकार उसके हिर्दय को बेधते रहे, बार बार जैसे उसकी बहन चिला चिला कर कह रही थी, भैया मुझे बचा लो, कहीं से भी, रुपए का प्रबंद करो, मुझे बचा लो, भैया मैं मरना नहीं चाहती, और उसके सामने उसके बाप की मृत्यू का गूम गया, गुस्से से उसकी नसे तन गई, वह गाव आया और वहां के जितने भी संपन लोग थे, सबसे कर्ज मागा, मिन्नते की, हाथ जोड़े, पर निराशा के अतिरिक्त उसे कुछ नहीं मिला, इस नाकामयाबी पर उसका विद्रोही मन जैसे भड़क उठा, वह दिन भर बिना बताए जाने क्या क्या संकल्प करता रहा और आधी रात के करीब दिल में नहायत ही नापाक इरादा लेकर उठा, मैं काप गई, वह चोरी करने जा रहा था, मेरे बनाए नेता का ऐसा पतन, वह चोरी करे, छी, और इसके पहले की चोरी जैसा जगन निकार करके, व मैंने उसका खात्मा ही कर दिया, अपनी ही लिखी कहानी के पन्नों के टुकडे टुकडे कर दिये, उसकी तबाही के साथ एक महान नेता के निर्माड करने का मेरा होसला भी मुझे तबाह होता नजर आया, लेकिन इतनी आसानी से मैं हिम्मत हारने वाली नहीं थी, बड़े धैरे के साथ मैं अपनी कहानी का विशलेशड करने बैठी, आखिर क्यों, आखिर क्यों सब गुडों से लैस होकर भी मेरा नेता नेता ना बनकर चोर बन गया, और खोज बीन करते करते, मैं अपनी असफलता की जड़ तक पहुच ही गई, गरीबी के कारड ही उसके सारे जाकरड कठिन था, एक बार फिर मैंने कलम पकड़ी, और नेता बदले हुए रूप और बदली हुई परिस्थितियों में फिर एक बार इस संसार में आ गया, इस बार उसने शहर के करोड़ पती सेट के यहां जनम लिया, जहाना उसके सामने पेट भरने का सवाल था, न बि उसे सिक्षा दी गई, उसकी अलौकिक प्रतिभा देखकर सब चकित रह जाते, वह अत्याचार होते देखकर तिल मिला जाता, जो शीले भाशर देता, गाउं में जाकर बच्चों को पढ़ाता, गरीबों के प्रति उसका दिल दया से लबालब भरा रहता, अमीर होकर भी व नहान नेता बनने के सभी सुभ लक्षड उसमें नजर आये, कदम कदम पर वह मेरी सलाह लेता और मैंने भी उसके भावी जीवन का नक्षा उसके दिमाग में पूरी तरह उतार दिया था, जिससे वह कभी भी पतभरष्ट ना होने पाए, मैट्रिक पास करके वह कॉलेज गया, जिस कॉलेज में एक समय में किवल राजाओं के पुत्र ही पढ़ा करते थे, आज भी जहां रईसी का वातावरर था, उसी कॉलेज में उसके पिता ने उसे भरती कराया, लेकिन मेरी सारी सावधानी के बावजूद उन रईस जादों की सोहबत अपना रंग दिखाए बिना नहीं रही, अब वह जरा आराम तलब हो गया, मेरे सलाह मशीवरों की अब उसे उतनी चिंता ना रही, घंटो अब वह कॉफी हाउस में रहने लगा, और एक दिन तो मैंने उसे हाउजी खेलते देखा, मेरा दिल धक से कर गया, जुआ, हाई राम, यह क्या हो गया, मैं संभल कर कुरसी पर बैठ गई और कलम को कस कर पकड़ लिया, कलम को जोर से पकड़ कर ही मुझे लगा, मानो मैंने उसकी नकेल को कस कर पकड़ लिया हो, पर उसके तो जैसे अब पर निकल आये थे, जुआ ही उसके नैतिक पतन की अंतिम सीमा ना रही, कुछ दिनों बाद ही मैंने उसे शराब पीते भी देखा, मेरा क्रोध सीमा से बाहर जा चुका था, मैंने उसे अपने पास बुल होकर आया था, बोला, अपने स्वार्थ की पूर्ती के लिए अपनी इक्षा पूरी करने के लिए तुमने मुझे बनाया है, पर यह जरूरी नहीं कि मैं तुम्हारी इक्षा नुसार ही चलो, मेरा अपना अस्तित्व भी है, मेरे अपने विजार भी है, मैं चिल्ला उठी, जानते हो तुम किस से बाते कर रहे हो, मैं तुम्हारी स्रिष्टा हूँ, तुम्हारी निर्माता, मेरी इक्षा से बाहर तुम्हारा कोई स्वतंत्र अस्तित्व नहीं है, वह हस पड़ा, हरे, तुमने तु मुझे अपनी कलम से पैदा किया है, मेरे इन दोस्तों को देखो इनकी अमाओं ने तो इन्हें अपने जिस्म से पैदा किया है, फिर भी वे इनके नीजे जीवन में इतना हस्तक्षेप नहीं करती हैं, जितना तुम करती हो, तुमने तो मेरी नाक में दम कर रखा है, ऐसा करो, वैसा मत करो, मानों में आदमी नहीं, काठ का उल्लू हूँ, सो बाबा, ऐसी नेतागिरी मुझसे निभाए न निभेगी, यह उम्र, दुनिया की रंगीनी और घर की अमीरी, बिना लुथ उठाए, यूही जवानी क्यों बरबात की जाए, यह करके क्या नेता नहीं मना जा सकता, और मैं कुछ कहूं, उसके पहले ही, वह सीटी बजाता हुआ, चला गया, कलपना तो कीजिए, उस जलालत की जो मुझे सहनी पड़ी, इक्षा तो यह हुई कि अपने पहले वाले नेता की तरह इसका भी सफाया कर दू, पर सदमा इतना गहरा था, कि जोश नहीं रहा, इतना सब हो जाने पर भी, जाने क्यों, मन में, एक छीर सी आ किये थे, फिर अपने आप रास्ते पर आ गया, संभाव है, इसके हिर्दय में भी कभी पश्चाताप की आग जले और यह अपने आप सुधर जाए, पर अब, अब मैंने उसे आदेश देना बंद कर दिया, और धैर के साथ उस दिन की प्रतिक्षा करने लगी, जब वह पश चरडों में आगिरेगा, और अपने किये के लिए छमा मागेगा, पर ऐसा शुब दिन कभी नहीं आया, जो दिन आया, वह कलपना तीत था, एक बहुत ही सुहावनी सांज को मैंने देखा, कि वह खूब सजधज रहा है, आज का लिबास कुछ अनोखा ही था, शार्क स्कीन क सूट की जगह सिल्क की शिरवानी थी, सिगरेट की जगह पान था, सिंट महक रहा था, बाहर हौन बजा और वह गुन गुना कर अपने मित्र की गाड़ी में जा बैठा, गाड़ी एक बार के सामने रुकी, और रात तक वी साहब जादे, पेग पर पेग ढालते रहे, भद् उसका नाम लिखते हुए मुझे लज्जा आती है, अपने को बहुत रोकना चाहती थी, फिर भी वह घोर पाप मैं सहन नहीं कर सकी और तै कर लिया, कि आज जैसे भी होगा, मैं फैसला कर ही डालूंगी, मैं गुसे से कापती हुई उसके पास पहुशी, इस समय उससे बात क करने में भी मुझे घरड़ा हो रही थी, क्रोध से मेरा रोम रोम जल रहा था, फिर भी अपने को काबू में रखकर और स्वर को भर सक कोमल बनाकर मैंने उससे कहा, एक बार, एक बार अंतिम चेतावनी देने के ख्याल से ही मैं इस समय तुम्हारे पास आई हूँ, तुम्ह जाए तो भूला नहीं कहलाता, पर इस समय वह शायद मुझसे बात करने की मनिस्थिती में ही नहीं था, उसने पांच चबाते हुए कहा, अरे जान, यह क्या तुमने हर समय नेतागिरी का पचड़ा लगा रखा है, कहा तुम्हारी नेतागिरी और कहा च्छमिया का च्छमा रही है, मैंने आखे बंद कर ली और गुसे से होट काट लिये, क्रोध के आवेग में कुछ भी कहते नहीं बना, केवल मुह से इतना ही निकला, दुराचारी, अशिष्ट, उसके मित्र ने जो कुछ कहा, उसकी हलकी सी ध्वनी मेरे कान में पड़ी, वह जाते जाते कह रहा अरे, ऐसी घोर हिंदी में फटकारों गी तो वह समझेगा भी नहीं, जरा सरल भाशा बोलो, और अधिक सहना मेरे बूते के बाहर की बात थी, मैंने जिस कलम से उसको उत्पन किया था, उसी कलम से उसका खात्मा भी कर दिया, वह छमिया के यहां जाकर बैठने वाला था, कि वैसा किया, वैसा पाया, उसने तो अपने किये कफल पा लिया, पर मैं, मैं समस्या का समाधान नहीं पा सकी, इस बार की असफलता ने तो बस मुझे रुला ही दिया, अब तो इतनी हिम्मत भी नहीं रही, कि एक बार फिर से मध्यम वर्ग में अपना नेता उत्पन करके फि और अपने सारे अहंकार को तिलांजली देकर बहुत ही इमानदारी से मैं कहती हूँ कि मेरा रोम रोम महसूस कर रहा था कि कवी भरी सभा में शान के साथ जो नहला फटकार गया था उस पर इक्का तो क्या मैं दुग्गी भी न मार सकी। मैं हार गई। मैं बुरी तरह हार करती हूँ कि आपको यह कहानी पसंदाई होगी सुनते रहिए कुछ किस्से कुछ कहानिया आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।